हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में जिसका नाम Let's Learn Scientia है। आप लोगों के सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए वीडियो की सीरीज को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं हम लोग प्रसार गुणांकों के बीच संबंध के बारे में। तो ध्यान रखिएगा कि प्रसार गुणांकों जो Coefficient of Thermal Expansion के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, उसमें तीन Thermal Expansion की बात करी थी हमने। एक linear coefficient of linear thermal expansion, दूसरा हमने बात किया था कोएफिशिएंट ऑफ एरिया एक्सपांशन, तीसरा हमने बात किया था कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपांशन। अब इस तीनों में लीनियर को अल्फा, एरिया को बीटा और वॉल्यूम को गामा के द्वारा दर्शाया जाता है, यह भी हमने बताया था। अब इन तीनों के बीच अल्फा, बीटा, गामा के बीच में क्या संबंध है वो हमें जानना है। तो सबसे पहले बात करते हैं रेखीय प्रसार गुणांक की। तो रेखीय प्रसार गुणांक बराबर होता है क्षेत्रीय प्रसार गुणांक बटे दो। क्षेत्रीय प्रसार गुणांक का आधा रेखीय प्रसार गुणांक होता है, या फिर आप कह सकते हैं रेखीय प्रसार गुणांक बराबर क्षेत्रीय प्रसार गुणांक बटे दो। ठीक है, क्योंकि हम देखते हैं कि लीनियर एक्सपांशन जब होता है तो उसमें सिर्फ लेंथ बढ़ता है, लेकिन इसमें लेंथ और विड्थ दोनों बढ़ता है। ठीक है, लेकिन अगर हम रेखीय प्रसार गुणांक देखेंगे मतलब इसमें एक डायमेंशन बढ़ा लेकिन इसमें दो डायमेंशन बढ़ा, इसीलिए रेखीय प्रसार गुणांक बराबर होता है क्षेत्रीय प्रसार गुणांक बटे दो। अगर हम बात करें रेखीय प्रसार गुणांक जो जिसमें लेंथ होता है, आयतन प्रसार गुणांक जिसमें लेंथ, विड्थ और हाइट होता है बटे तीन, मतलब आयतन प्रसार गुणांक बटे तीन होता है। मतलब अल्फा बराबर बीटा अपन टू कह सकते हैं और अल्फा बराबर गामा बटे थ्री। इसका मतलब है कि बीटा बराबर टू अल्फा, बीटा बराबर टू अल्फा हो जाएगा और गामा बराबर थ्री अल्फा हो जाएगा। इसी आधार पर हम कह सकते हैं, जैसे कि बताया हमने कि अल्फा अगर अनुपात निकालें अल्फा, बीटा और गामा का, तो अल्फा तो अल्फा ही है, है ना, एक अल्फा इस टू बीटा का मान क्या होता है, तो बीटा का मान two alpha, two alpha is to gamma का मान थ्री अल्फा। तो यहां पर अल्फा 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 कट गया तो क्या बचा one is to two is to three. तो हम कह सकते हैं कि जो अल्फा बीटा गामा है इस तीनों का अनुपात कितना होता है one is to two is to three, ये इसका अनुपात है। अगर एक भाग अल्फा बढ़ रहा है रेखीय प्रसार होगा तो दो भाग क्षेत्रीय प्रसार होता है और तीन भाग वॉल्यूम प्रसार होता है, आयतन प्रसार होता है। ठीक है, इसी आधार पर अब हम लोग Thermal Expansion के कुछ डेली के अनुप्रयोग जो कि हमें देखने को मिलते हैं उसके बारे में थोड़ा समझते हैं। सबसे पहला आता है कि मान लीजिए कोई शैंपेन का बॉटल देखे होंगे, शैंपेन के बॉटल में ऊपर में एक लकड़ी का कॉर्क लगा हुआ रहता है, कॉर्क कहते हैं उसको, फंसा रहता है। तो क्या करता है, टक से उसके खोलता है तो बाहर निकलता है। अगर मान लीजिए उसके अंदर वो अटक जाए तो उसको निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं? तो जैसे ही हम बॉटल को गर्म करते हैं, बॉटल के उस पोर्शन को गर्म करते हैं जहां पर कॉर्क फंसा हुआ है, तो वो Thermal Expansion की वजह से वो कांच जो है वो फैल जाता है और कॉर्क आसानी से बाहर निकल जाता है। ये क्या कहा, कांच की बोतल से फंसा कॉर्क का निकलना, फंसा कह सकते हैं, बोतल में फंसा या बोतल से कॉर्क का निकलना। ठीक है, अब अगर मान लीजिए कि कोई कांच का बॉटल है, उसके ऊपर कोई धातु का ढक्कन लगा हुआ है, अगर उसको निकालना है तो कैसे निकाल सकते हैं? तो ध्यान में रखिएगा कि गर्म पानी में अगर उसको डिप कर दिया जाए, गर्म पानी में बॉटल के मुंह को जिसमें कि ढक्कन लगा हुआ है धातु का, उसको अगर डिप करते हैं, डालते हैं, तो पता है कि कांच से अधिक Thermal Expansion जो है वो इस्पात का होता है, धातु का होता है। धातु में Thermal Expansion अधिक होता है बनिस्पत की कांच में, क्योंकि धातु अधिक सुचालक होता है, कांच कुचालक होता है। ठीक ना, उसमें लेट से उष्मा को, उष्मा प्रसार होता है, इसमें जल्दी उष्मा का प्रसार होता है। तो पता है क्या होगा, ढक्कन जो है लूज हो जाएगा और वो अपने आप खुल जाएगा, क्योंकि हमने उसको क्या किया, गर्म पानी में उल्टा करके डिप कर दिया। डिप करने के बाद वो गर्म हुआ, गर्म होने के बाद जो है वो कांच, वो कांच के बोतल का जो ढक्कन है वो आसानी से खुल जाएगा। ठीक है, यही चीज क्या कहता है, कांच की बोतल से धातु के ढक्कन को निकालना। अगला पॉइंट जो आता है, जैसे कि आपने देखा होगा कभी न कभी तो बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी को देखा होगा, तो उनके जो पहिए होते हैं, पहिए लकड़ी के बने होते हैं। तो लकड़ी में उतनी मजबूती नहीं होती है, उसमें ज्यादा फ्रिक्शन होगा तो वो जल्दी टूट जाएगा, फूट जाएगा। इसीलिए उसके ऊपर एक लोहे का वलय चढ़ाया जाता है, रिंग चढ़ाया जाता है, धातु का या इस्पात का रिंग चढ़ाया जाता है। अक्सर वो धातु का होता है, लोहा का होता है। तो उसको चढ़ाया कैसे जाता है, तो याद रखिएगा कि पहले उस लोहे को गर्म करके उस लकड़ी के पहिए पर चढ़ा दिया जाता है। उसके बाद ठंडा होने से, क्योंकि गर्म होने पर वो फैलता फैला हुआ रहता है, और जब उसको चढ़ा दिया जाता है तो वो जब ठंडा होता है तो उसको जकड़ के पकड़ लेता है, जिसके कारण उसमें मजबूती आ जाती है। तो हम कह सकते हैं बैलगाड़ी या फिर घोड़े गाड़ी के पहियों पर इस्पात या लोहे को चढ़ाना भी Thermal Expansion का ही एक अनुप्रयोग है। जैसे कि बैलगाड़ी और घोड़े गाड़ी में लकड़ी के पहियों पर लोहे या इस्पात को चढ़ाना।
अगर हम बात करें तो जाते होंगे हम लोग ट्रेन से, ट्रेन से जाते हैं तो पटरियों पर ट्रेन चलती है तो देखते होंगे कि एक पटरी से और दूसरे पटरी के बीच में गैप रहता है। ये गैप क्यों रहता है? इसके बीच में जो स्थान खाली रखा जाता है क्यों रखा जाता है? क्योंकि पता है कि वहां पर एक तो फ्रिक्शन की वजह से उसको हम इग्नोर करके रखते हैं फिलहाल। जब लोहे के पटरी पर उष्मा प्रदान होता है, जब गर्मी का दिन होता है तो क्या होता है, उसमें रेखीय प्रसार, उसमें प्रसार होने लगता है, वो फैलने लगता है। फैलने के कारण अगर मान लीजिए धातु दोनों पटरी सटा हुआ रहता और दोनों फैलता तो क्या हो जाएगा, वो मुड़ जाएगा, बेंड कर जाएगा, जिससे एक्सीडेंट का खतरा बना रहता है। तो क्या करता है, उसके बीच में जगह रखा जाता है, जिसके कारण वो जब गर्म होता है, आगे बढ़ता है, उसमें एक्सपांशन होता है, तो वो आपस तक जाते जाते वहीं रुक जाता है और वो टकराता नहीं है, जिसके कारण एक्सीडेंट का खतरा टल जाता है। तो हम कह सकते हैं रेलगाड़ियों के पटरियों के मध्य मध्य जगह छोड़ना। अक्सर देखते होंगे कि गर्मियों के दिन में लोहे के जो तार होते हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी के तार होते हैं या फिर जो टेलीफोन के तार होते हैं, वो लटक जाते हैं, झूल जाते हैं या फिर नीचे की ओर आ जाते हैं। कारण क्या है? तो यह भी जान लीजिए कि यह भी कारण क्या है, Thermal Expansion का ही कारण होता है। Thermal Expansion की वजह से क्या होता है कि वस्तु का जो जो धातु है, जो लोहा है, वह क्या होता है, प्रसारित होने लगता है और प्रसारित होने की वजह से उसके लेंथ में वृद्धि हो जाती है, क्योंकि हमें पता है एक पोल से यहाँ है, एक पोल यहाँ पे है। अब इस दोनों के बीच तार तो टना हुआ है ना, तो यहाँ पर जब इस दोनों के बीच में गर्मी के मौसम आता है तो इसमें Thermal Expansion होता है, इसकी लंबाई में वृद्धि हो जाती है। लंबाई में वृद्धि हो गई, दूरी तो इतना ही है, तो क्या होता है, वो नीचे की ओर लटक जाता है। तो यहाँ पर देख, देखते हैं गर्मी के दिनों में टेलीफोन या विद्युत के तारों का लटक जाना। एक चीज ध्यान रखिएगा कि जब किसी वस्तु में लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और ऊंचाई भी है, है ना, अगर मान लीजिए इसमें एक रिंग बना देते हैं और इसको हम गर्म करते हैं, गर्म करेंगे तो क्या होगा, इसके भी वॉल्यूम में डिफरेंस आएगा, है ना, इसके वॉल्यूम में भी डिफरेंस आएगा। ठीक है, जैसे कि देखिए कि आ, कोई हथौड़ी है, हथौड़ी में इस लोहे के बैट को लगाना, तो अगर हम उस बैट को गर्म कर दें, उस लोहे को जो हथौड़ी है उसके लोहे को गर्म कर दें और उसमें अगर हम बैट को लगाते हैं तो क्या होता है, आसानी से फिक्स हो जाता है, है ना। अगर हम देखें अगला उदाहरण, तो तापीय प्रसार से यह स्पष्ट होता है किसी वस्तु को गर्म करने पर, सीधा समझिए इसको, जैसे कि मान लीजिए अगर हम किसी वस्तु को गर्म करते हैं उसके वॉल्यूम में भी परिवर्तन आता है, जिसको कि हमने वॉल्यूम Thermal Expansion में देखा था। इसमें क्या होता है कि उसके लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों में परिवर्तन आ रहा है।
होता क्या है कि जब हम किसी वस्तु को ताप देते हैं, उष्मा उसमें बढ़ाते हैं, तो उष्मा बढ़ाने से क्या होता है, मतलब ताप बढ़ाने से क्या होता है, उसके अंदर मॉलिक्यूल्स जो है उसके बीच जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है वो कमजोर होने लगता है, डैमेज होने लगता है। तो क्या होता है, एक दूसरे के बीच में गैप आने लगता है। गैप आने से क्या होता है, वो परस्पर दूर हटने लगता है। दूर हटने से क्या होता है, उसके आयतन में वृद्धि होती है। और हमें पता है कि अगर आयतन में वृद्धि होगी तो उसका घनत्व क्या होगा, तो कम होगा। घनत्व क्या होता है ये भी हमने बताया है। तो घनत्व क्या होता है, how tightly the atoms या the molecules are packed inside it, कितना टाइटली उसके अंदर एटम्स या मॉलिक्यूल्स जो है टाइटली पैक किया हुआ है, दैट डिसाइड्स द, वो जो है उसका uh, घनत्व बताता है, ठीक ना। तो यहां पर हमें बात करना है कि अगर घनत्व आयतन बढ़ेगा तो घनत्व क्या होगा, कम होगा। और किसी वस्तु का ताप अगर हम छीन करते हैं, ताप अगर कम करते हैं, तो उसका क्या होगा, उसके आयतन में कमी आएगी, लेकिन घनत्व क्या होगा, वो बढ़ जाएगा। ठीक है, क्यों बढ़ेगा, क्योंकि उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं उसके बीच के इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बढ़ने लगते हैं। इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बढ़ने से क्या होता है, वो फैलने लगता है। और इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस जितना बढ़ेगा उतना ही ज्यादा उसकी डेंसिटी जो है, डेंसनेस जो है वह कम हो जाएगी। ठीक है, मेरे ख्याल से ये, ये जो टर्म है तापीय प्रसार से यह स्पष्ट होता है किसी वस्तु को गर्म करने पर उसका आयतन बढ़ता है। आयतन बढ़ने के कारण स्वाभाविक रूप से उसका घनत्व कम हो जाता है। आयतन बढ़ने से उसका स्वाभाविक रूप से घनत्व क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और यह भी स्पष्ट है कि तापमान को अगर हम कम करते हैं तो संकुचित होने लगता है, संकुचित होने से उसका घनत्व बढ़ जाता है और उसका आयतन जो है वो कम हो जाता है। ठीक है, मेरे ख्याल से इतना इंपॉर्टेंट है और इनके बारे में आपको जानकारी होनी ही चाहिए। तब तक के लिए इस वीडियो को अच्छे से देखिए और इसी तरह से आप लोग अपना सपोर्ट बनाए रखिए। तब तक जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.